Respected viewers, likers and subscribers और मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आज के टॉपिक में हमने पढ़ना है रस रस विवेचन। भरत मुनि जी ने सूत्र दिया है विभावानुभाव व्याभिचारी संयोगात रस निष्पत्ति। विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगात रस निष्पत्ति। उन्होंने इसकी संक्षिप्त व्याख्या भी की और इसके जो मुख्य व्याख्याकार माने जाते हैं वो हैं चार। भरत मुनि जी के इस सूत्र के चार व्याख्याकार हैं। पहला है भट्ट लोल्लट, दूसरा है भट्ट आचार्य शंकुक, तीसरा भट्ट नायक जी और चौथे अभिनव गुप्त। उसके अलावा साधारणीकरण और इन्हीं की शुक्ल जी और अन्य रचना अन्य साहित्यकारों आचार्यों ने भी इसका विवेचन किया है, किंतु इनका इन तीन का मुख्यतः नाम लिया जाता है। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि प्लीज़ इस चैनल जिसका नाम है हिंदी साहित्य और व्याकरण गुरु, सेम इंग्लिश में भी H I N D I S A H I T Y A Hindi Sahitya और A U R V Y A K R A N व्याकरण G U R U, please आप इस चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और ताकि हम आगे भी और वीडियो बनाते रहें और आपको पता चलता रहे। साथ में इसके लिए आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें। वीडियो के साथ में जो बेल आइकन दिया गया है प्लीज़ उसे नीचे वीडियो के नीचे जो बेल आइकन दिया गया है उसे प्रेस कर दीजिए। साथ में जो लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे आने वाले वीडियोस का आपको पता चल सके। तो बिना देर किए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। साथ में आप नीचे का डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी ज़रूर देख लें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड और इस टॉपिक से रिलेटेड बहुत से ऐसे बिंदु दिए होंगे जो आपको एग्ज़ाम में हेल्प करेंगे, रस विवेचन को समझने में सहायता करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हैं भट्ट लोल्लट जी। इनका माना जाता है उत्पत्तिवाद या आरोपवाद। उत्पत्तिवाद से अभिप्राय ये है कि विभाव, अनुभाव और व्याभिचारी जिसे संचारी भाव कहा जाता है, इनके संबंध से रस की उत्पत्ति होती है, रस का आरोप किया जाता है। इन्होंने भरत मुनि के रस सूत्र के संयोग शब्द का अर्थ संबंध और निष्पत्ति का अर्थ उत्पत्ति लिया। उसके अलावा भट्ट लोल्लट ने संयोग को संबंध माना और उसे तीन रूपों में स्वीकार किया, उत्पाद्य उत्पादक भाव संबंध, गम्य गमक भाव संबंध और पोष्य पोषक भाव संबंध। भट्ट लोल्लट ने अनुकार्य यानी कि मूल जो नायक नायिका हैं, एक्टर एक्ट्रेस हैं, अभिनेता अभिनेत्री हैं, उनमें रस की स्थिति को स्वीकार किया है। ये उनकी सबसे बड़ी भूल थी। प्रेक्षक यानी कि जो किसी भी चीज़ को देख रहा है, सुन रहा है, समझ रहा है, as we watch TV not we see TV, जैसे हम वॉच करते हैं तो प्रेक्षक, प्रेक्षक जो है वो नट में यानी कि मूल पात्रों में रस का आरोप कर लेता है। तो भरत मुनि जी के इस रस सूत्र की जो व्याख्या भट्ट लोल्लट जी ने की है उसके आधार पर यह उत्पत्तिवाद है और यह मीमांसा दर्शन, याद रखिएगा मीमांसा दर्शन पर आधारित है। अब हम अगला करेंगे आचार्य शंकुक जी ने अनुमितिवाद का प्रतिपादन किया। शंकुक जी का जो अनुमितिवाद है वो न्याय दर्शन पर आधारित है। इन्होंने न्यायशास्त्र के आधार पर भरत मुनि जी के रस सूत्र की व्याख्या की और इनका मत अनुमितिवाद के नाम से विख्यात है। विभावानुभाव व्याभिचारी संयोगाद रस निष्पत्ति अर्थात विभाव अनुभाव और व्याभिचारी जिसे संचारी भाव भी कहा जाता है, उसके अनुमान से रस की उत्पत्ति होती है, रस की उन अनुमिति होती है, यानी कि अनुमान लगाया जाता है। इन्होंने एक बात साफ साफ कही है, अनुमानात स्वीकार किया है, संयोगात का अर्थ अनुमानात। शंकुक के अनुसार रस मूलतः अनुकार्य यानी कि नायक नायिका में ही रहता है, जैसा कि भट्ट लोल्लट जी ने कहा था, वो सेम बात कही है। इसके अलावा पूर्वानुभव पर आधारित होता है, इनका जो अनुमान है वो पूर्वानुभव पर आधारित है। और चित्र तुरंग न्याय, इसको आपने याद रखना है, चित्र तुरंग न्याय का आश्रय लेकर शंकुक जी ने इसकी व्याख्या की है। जिस प्रकार चित्र में हम तुरंग को देखकर वास्तविक रूप में उसे घोड़ा मान लेते हैं, वैसे ही हम मूल जो एक्टर है या एक्ट्रेस है उसमें हम मूल नायक को ही मान लेते हैं। शंकुक जी ने अपनी व्याख्या में अनुकरण यानी कि किसी का नकल करना और अनुमान पर विशेष रूप से बल दिया है। स्थायी भाव और अन्य सहचारी भावों का अनुकरण होना संभव नहीं है। अनुकरण केवल वेशभूषा और अनुभावों का ही हो सकता है, यानी कि वस्त्र का और उसके हाव भाव का। अनुमान के विषय में सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये क्रिएट की गई थी कि मिथ्या से सत्य की अनुभूति नहीं हो सकती। जो चीज़ झूठ है उसमें हम सत्य कैसे मान लें? मिथ्या या भ्रम पर आधारित अनुभव को कैसे सच्चा माना जा सकता है? एक्चुअली शंकुक जी ने संयोग का अनुमान अर्थ स्वीकार करके रस प्रक्रिया को विवादास्पद बना दिया। ये ऐसा रामचंद्र शुक्ल जी ने भी कहा, अनुमान में कार्य को देखकर कारण का अनुमान होता है। तो आपको ये दोनों अब तक क्लियर हो चुके होंगे। तो अब हम करेंगे भट्ट नायक जी का भुक्तिवाद या भोगवाद। भट्ट नायक जी ने जिस दर्शन पर अपने भुक्तिवाद को लिखा वो है सांख्य दर्शन। इन्होंने भरत मुनि जी के रससूत्र की व्याख्या इस प्रकार की है कि विभाव, अनुभाव और व्याभिचारी भावों के विभावन से ही रस की भुक्ति होती है या रस का भोग होता है, यानी कि भुक्तिवाद। भट्ट नायक जी ने रससूत्र में संयोगात का अर्थ विभावनात् माना और निष्पत्ति का भुक्ति। क्लियर? भट्टनायक जी ने काव्य आदि में रस निष्पत्ति के तीन व्यापार अभिधा, भावकत्व और भोजकत्व का माना है। अभिधा से शब्दार्थ का ज्ञान होता है। अभिधा यानी कि शब्दार्थ हम अभिधा शब्द शक्ति से करते ही हैं, और जो भावकत्व व्यापार है उसके द्वारा विभाव आदि और रति आदि स्थायी भाव जो हैं वो साधारणीकृत होकर, देखिए साधारणीकरण, साधारणीकरण का जो शुरुआत है वो भट्टनायक जी ने की है। तो उसके आधार पर जो स्व है या वो पर है उन सारों के बंधन समाप्त हो जाते हैं और एक साधारणीकरण की स्थिति आ जाती है, साधारण हो जाता है सब कुछ। आपने इस बात को ध्यान रखना है।
किसी भी रचना को पढ़कर या किसी नाटक को, ड्रामा को, मूवी को देखने के बाद जो उसका प्रेक्षक है वो ऐसा अनुभव करे कि रचनाकार ने उसकी ही भावनाओं की अभिव्यक्ति की है। कई बार ऐसे सीन्स होते हैं जिन्हें देखकर हमें रोना आ जाता है, हम उसके साथ एकदम साधारणीकरण, बिल्कुल सेम सिचुएशन महसूस करते हैं और एक पल के लिए ऐसा लग सकता है हम मूवी को भूलकर अपने आप को ही उस हीरो या हीरोइन के साथ रखना शुरू कर देते हैं। इसे हम कहते हैं साधारणीकरण। तो भोग के व्यापार को भट्ट नायक जी ने भोजकत्व कहा है। भावकत्व व्यापार में जो भेद है स्व और पर का, यानी कि अपना और पराये का भेद है, वो खत्म हो जाता है, तो हम उसे साधारणीकरण कहते हैं, सारे बंधन से मुक्त होकर। और भोग के व्यापार को भट्ट नायक जी ने भोजकत्व कहा। भट्ट नायक जी के मतानुसार काव्य में तीनों व्यापार होते हैं, किंतु नाटक के अंतिम दो व्यापार को ही मेन स्थिति मानी जाती है। तो भोजकत्व में रजोगुण और तमोगुण का नाश होकर एकदम पूर्णतया शुद्ध सत्गुण का उद्रेक होने लगता है, इसे ही साधारणीकरण माना जाता है और यही भट्ट नायक जी की सबसे बड़ी सफलता का कारण है। भट्ट नायक जी का ये साधारणीकरण बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध रहा है। अब अगर हम विशेषताओं की बात करें तो भट्टनायक जी ने आचार्य भरत के रससूत्र का मूल मंतव्य समझने का सार्थक प्रयास किया है, जो पहले दो ने नहीं किया। भट्टनायक जी ने सर्वप्रथम रसानुभूति में दृष्टा या साक्षी के महत्व को स्पष्ट किया, यानी कि अब तक जो बातें थी वो सिर्फ एक्टर और एक्ट्रेस तक थी, यानी कि मूल कार्य तक थी, नट नटी तक थी, लेकिन अब उसे साधारण मनुष्य यानी कि आप तक, मेरे तक, सहृदय तक पहुंचाया। ये भट्टनायक जी की सबसे बड़ी विशेषता है। भट्टनायक जी ने भावकत्व क्रिया के माध्यम से साधारणीकरण का सर्वप्रथम सूत्रपात किया, इसके लिए उनका साहित्य में बहुत अधिक मान सम्मान रहा है। अब हम करेंगे अभिनव गुप्त जी का अभिव्यक्तिवाद। ये शैव दर्शन पर आधारित है, पहला मीमांसा पर, उसके बाद न्याय दर्शन पर आधारित था, उसके बाद भट्टनायक जी का सांख्य दर्शन पर और अभिनव गुप्त जी का शैव दर्शन पर आधारित है, क्योंकि वो शैव दर्शन के अनुयायी थे। उन्होंने भट्ट लोल्लट, शंकुक और भट्ट नायक की मान्यताओं का खंडन करते हुए अपना एक मत प्रस्तुत किया जो अभिव्यक्ति नाम से, अभिव्यक्तिवाद के नाम से प्रसिद्ध हुआ। इन्होंने भरत मुनि जी के रससूत्र विभावानुभाव व्याभिचारी संयोगात रस निष्पत्ति की व्याख्या इस प्रकार की है। विभाव अनुभाव व्याभिचारी भावों की अभिव्यंजना से रस की अभिव्यक्ति है। अभिनव गुप्त जी ने भरत मुनि के रस सूत्र की व्याख्या जो की है उसमें अभिव्यंजना रस की अभिव्यक्ति होती है। संयोगात का अर्थ उन्होंने अभिव्यंजनात् या और निष्पत्ति का अर्थ अभिव्यक्ति, क्या अभिव्यंजनात् और निष्पत्ति का अर्थ अभिव्यक्ति माना। अभिनव गुप्त जी के मतानुसार स्थायी भाव प्रत्येक प्रमाता के हृदय में संस्कार रूप से सदैव विद्यमान रहता है। विभाव, अनुभाव और व्याभिचारी भाव एक्चुअली स्थायी भाव की ही अभिव्यंजना करते हैं, अभिव्यक्ति करते हैं, इसीलिए उनका सूत्र जो है, उनका जो वाद है वो अभिव्यक्तिवाद माना जाता है। अभिनव गुप्त जी के मतानुसार रस व्यंग्य है, विभाव, अनुभाव और व्याभिचारी से, से इसी व्यंग्य रस की व्यंजना होती है, अभिव्यक्ति होती है और इसी से हम द्वेष रहित, राग द्वेष रहित हो जाते हैं और आनंद की अनुभूति करते हैं। इसे ही साधारणीकरण की चरम उपलब्धि माना जाता है।
अभिनव गुप्त जी के अनुसार रस उत्पन्न या अनुमित अनुमति नहीं होती है, अपितु अभिव्यक्त होता है और रति आदि स्थायी भावों की अभिव्यक्ति ही रसोपभोग है। अभिनव गुप्त जी ने वास्तव में रसानुभूति के लिए हृदय की मुक्तावस्था, हृदय का मुक्त होना अनिवार्य माना है, जरूर होना चाहिए। अतः इनका मत अन्य आचारों की अपेक्षा अधिक ग्राह्य और अधिक व्यापक है और सर्वमान्य भी है। तो ये थे हमारे रस सूत्र के चार मुख्य व्याख्याता। इसके अलावा साधारणीकरण पर किसके क्या विचार हैं और साधारणीकरण को पूरी डिटेल में हम अगले वीडियो में करेंगे। So please like, share and comment, और प्लीज़ बताइए कमेंट करके आपको कैसा लगा। चैनल का नाम है हिंदी साहित्य और व्याकरण गुरु। वीडियो के नीचे का वीडियो के नीचे का लाल रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दबाना ना भूलें और साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दें। आप नेक्स्ट वीडियो के लिए प्लीज़ प्रिपेयर रहें, साथ में कॉपी पेन ज़रूर रखिए और नीचे का डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर देखें। Thank you and best of luck for your exams.